दर्शकों नमस्कार, आप देख रहे हैं pratyeknews live. आज मुद्दे की बात में हम बात करेंगे begusarai की, जहां की सात विधानसभा सीटें हैं। पहले नंबर पे आता है बछवाड़ा विधानसभा क्षेत्र। इसके विधायक हैं रामदेव राय, कांग्रेस पार्टी से हैं और पूर्व में मंत्री भी हैं। तेघड़ा विधानसभा क्षेत्र से विधायक वीरेंद्र महतो हैं, जो कि राजद से नेता हैं। मटिहानी से विधान मटिहानी विधानसभा क्षेत्र से विधायक नरेंद्र सिंह उर्फ बोगो, जो जदयू के नेता हैं। साहेबपुर कमाल विधानसभा क्षेत्र से श्री नारायण यादव पूर्व मंत्री भी रह चुके हैं, राजद के नेता हैं। begusarai सदर विधानसभा से विधायक अमिता भूषण कांग्रेस की नेता हैं। उसके बाद बात करूंगा मैं पखरी विधानसभा क्षेत्र की, जो उपेंद्र पासवान राजद begusarai जिला का एक मात्र सुरक्षित सीट भी है। चेरिया बरियारपुर विधानसभा क्षेत्र, जो जहां की विधायक मंजू वर्मा और पूर्व में मंत्री भी रह चुकी हैं। इस बार का चुनावी मुद्दा मुख्य फोकस प्रवासी मजदूरों को रोजगार, जर्जर सड़कों और कानून व्यवस्था, आपराधिक गतिविधि में बढ़ोतरी, इन सब बातों पे यहाँ पे बात होगी। अभी हम लाइव संवाददाता चंदन से जुड़ेंगे और जानेंगे सूरत हाल। चंदन जी, क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं? चंदन जी, आपसे मैं जानना चाहूंगा इस बार का चुनावी मुद्दा क्या रहेगा?
इस बार के साथ चुनावी मुद्दा, प्रवासी मजदूर जो अन्य राज्यों से आए हैं उनको रोजगार नहीं मिल रहा है, वो काफ़ी परेशान है। जर्जर सड़क है, सड़क में गड्ढा है या गड्ढे में सड़क, यह कहना मुश्किल होगा। और विभिन्न व्यवस्थाएं जो कभी लचर पच्चर है, स्वास्थ्य की व्यवस्था रखिए, शिक्षा व्यवस्था रखिए, सभी अपने स्थान पर अपने दम झेल रही है।
जी
और begusarai में जो आपराधिक घटनाएं बेतहाशा बढ़ रही है, रोज आए दिन हत्या होती है, होमगार्ड जवान को भी गोली मार दिया गया, अपराधी तो गिरफ्तार हो गए लेकिन उचित न्याय उनके मिल नहीं मिल सका सर।
जी
और विभिन्न समस्याएं, रोजगार, स्वास्थ्य, शिक्षा जैसे मूलभूत समस्याएं बना हुआ है।
जी जी आपने अभी सुना कि विधायक जी, और उसके अलावा मैं ये बताऊंगा आपको कि अभी बताया उन्होंने कि होमगार्ड के एक जवान को दिन दहाड़े गोली मार दी गई थी। इस पर कुछ ही दिन पहले हमने न्यूज भी दिखाया था और इस समाचार में दर्शकों को मैं बता दूं कि इस समाचार में एक अवलोकन करना चाहूंगा मैं कि जो डी जी पी गुप्तेश्वर पांडे ने इस पर बहुत बड़ा संज्ञान लिया और इमीडिएट उस पर एक्शन लेते हुए उन सारे अपराधियों को पकड़ा गया और उस होमगार्ड को मारने वाला इमीडिएट पकड़ा गया था। इसमें मैं आपको यह भी बता दूं कि वो दिन दहाड़े हत्या करने वाला एक मामूली सी बात पे उसे रोका गया था और उस बात पे उसने बंदूक लहराते हुए गोली चला दी।
वहां आपराधिक मामले का ग्राफ बहुत आगे है। begusarai एक ऐसा जिला है जो पूरे bihar में अपने आपराधिक मामले के लिए जाना जाता है। उसके बाद इन्होंने ये भी बताया कि कि वहां की सड़क की हालत बहुत बुरी है। सड़क में गड्ढा है या गड्ढे में सड़क, ये कहना बड़ा मुश्किल है। अरे विधायक जी पांच साल से क्या कर रहे थे? विधायक जी आपसे मैं पूछ रहा हूं, अरे ये सड़कें जो खराब है, अभी सड़कों की हालत मैं आपको एक क्लिप में दिखाऊंगा। संवाददाता ने अभी अभी जस्ट उसका उसका एक क्लिप बनाया है, उस क्लिप को मैं आपके साथ सामने शेयर करूंगा। आप देखेंगे उस वीडियो में कि उस रोड पे क्या है, मतलब उस सड़क नाम की कोई चीज ही नहीं है वहां पे, सिर्फ गड्ढे ही गड्ढे नजर आएंगे आपको। अरे क्या किसी का सपना भी था कि जो यहाँ पे सड़कें अच्छी बनेगी, लेकिन आज तक सड़कों का हाल बदहाल है। इसके बाद मैं इनसे ये भी पूछना चाहूंगा, अच्छा ये बताइए कि रामदेव राय जो विधायक हैं कांग्रेस से, इन्होंने इन्होंने उन्होंने इन्होंने क्या क्या कहा अपने इसके बारे में? सुना है कि जो उन्होंने अनशन करने की बात कही है।
इन्होंने सर।
बछवाड़ा के कम से कम आपके जैसे लोग जो बुजुर्गा कहलाते हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, एकजुट हो जाएं, रातों रात बदलवा देंगे। रातों रात। बछवाड़ा में दस दस किसान की हत्या हो चुकी है बिना वजह। एक भी हत्यारे की हत्या नहीं हुई है, एक भी क्रिमिनल की हत्या नहीं हुई है। क्रिमिनल लोग पिस्तौल लहरा रहे हैं चमथा में। उस दिन गेहूं का पकड़ा पकड़ी हुआ चमथा में, रातों रात छूट गए। उस दिन बछवाड़ा में पिस्तौल लहराया गया परसों चौथ रोज, कोई देखने वाला नहीं, केवल विधायक, केवल विधायक हराओ, कैसे हराओ, बस बात, बात और और कुछ नहीं। टेम्पो को आदेश देने का अधिकार किसको है? स्वयं एस डी ओ साहब को भी अधिकार नहीं है टेम्पो को चलाने का। और टेम्पो चला और उस पर शराब पकड़ा गया, बीस बीस का कार्टून, इक्कीस कार्टून सारा शराब पकड़ा गया। इसलिए बछवाड़ा शराब का हब बन गया है। डी एम साहब से आग्रह करते हैं कि हमारी बात को आप सुनिए। इस पर आपको मालूम है कि बछवाड़ा हब शराब का हब है।
और कि बछवाड़ा के विधायक रामदेव राय का अगला कदम क्या होगा?
अगला कदम यही होगा कि चाहे जैसे रुके वैसे रोकना है इसको। हमको अगर आमरण अनशन पर बैठकर जान गंवाना होगा गंवाएंगे, लेकिन हम जान नहीं छोड़ेंगे। इतना आप जान लीजिए। आप तो जानबे करते हैं कि हम जिद्दी नंबर एक हैं।
हम छोड़े नहीं, छोड़ेंगे नहीं, चाहे कोई हो। हम जातवाद नहीं किए हैं, लेकिन जातवाद का खिलौना खेलने वाले को हम जान नहीं बख्शने बख्शेंगे। कहीं कार्टून पकड़ा जाएगा, स्वयं हमारे पदाधिकारी सभी जानते हैं कि बछवाड़ा हब हो गया है शराब का। इसलिए मैं स्वयं डी एम साहब के यहाँ जाऊंगा और सारी बात बताऊंगा डी एम और एस पी साहब को। इसके बाद भी कुछ नहीं होगा तो बस सीधे पटना में मुख्यमंत्री के आगे में आमरण अनशन। मगर
उन्होंने सर कहा कि बछवाड़ा जो शराब का हब बन गया है, अपराधी समथा दियारे में दिन दहाड़े पिस्तौल लहराते हैं और लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था चरमरा सी गई है।
हम्म हम्म
हम डी एम से सुनाना चाहते हैं, कहना चाहते हैं इस पर कार्रवाई किया जाए, नहीं तो मुख्यमंत्री के यहाँ जाकर मैं अनशन करूँगा।
जी जी, मतलब कि वो गुहार लगाने के लिए तैयार हैं और पार्टी प्रतिपक्ष के रूप में वो अपना रोल निभा रहे हैं।
जी जी पूर्व मंत्री भी वो रह चुके हैं, शिक्षा मंत्री, पथ निर्माण मंत्री भी रह चुके हैं, लगातार वो विधायक हैं लगातार क्षेत्र में।
अच्छा, लगातार वो विधायक भी रह चुके हैं और जनता की मांग को रखते हैं। कोई कोई विधायक तो आ, मतलब कि जनता की मांग को देखते हैं। उसके अलावा और और इतने विधायक हैं, क्या कभी जनता के सामने आते हैं वो लोग?
जी कुछ ऐसे विधायक हैं जो क्षेत्र में जनता को दर्शन भी देते हैं, लालटेन लगे भी खोजता है तो मिलते नहीं हैं। जैसे वीरेंद्र महतो हैं, वो तेघड़ा के विधायक हैं, वो देखने मिलते नहीं हैं, जनता परेशान रहती है।
जी देखिए, अभी आपने सुना था कि जो लालटेन लेके भी लोग खोजते हैं तो भी नहीं मिलते हैं। आ, हमारे तेघड़ा के विधायक जी, विधायक जी अगर आप सुन रहे हैं तो जरा जनता को दर्शन अब तो दे दीजिए। अच्छा, ये भी है, बिहार में एक कहावत है, डिबिया लेके खोजने से भी नहीं मिलेंगे। वही बात हो गई है यहां पर कि जो डिबिया लेके वे ढूंढ रहे हैं तो भी नहीं मिल रहे हैं। जनता के सामने पिछली बार आके चिकनी चुपड़ी बातें करके आपने तो वोट ले लिया, इस बार जनता जाग गई है और जनता को मैं इस चैनल के माध्यम से जगाना भी चाहूंगा और उन्हें बताना भी चाहूंगा कि हे जनता, अब तो आप भी सवाल पूछना शुरू कर दीजिए। विधायक जी आपको वोट दिया, आपको जनप्रतिनिधि बनाया, कहां हैं आप? आपने क्या किया हमारे लिए? चंदन जी, इसके अलावा वहां पर कृषि के लिए क्या कुछ हो रहा है, शिक्षा के मामले में कुछ बताएं और स्वास्थ्य के मामले में भी कुछ बताएं, क्या सब हो रहा है वहां पर?
शिक्षा की जो स्थिति है वर्तमान में, जो जैसका तस पड़ा हुआ है, स्वास्थ्य व्यवस्था में कोई विशेष विकास नहीं हुआ है, कोई विशेष इंफ्रास्ट्रक्चर भी तैयार नहीं हुआ है, स्थिति बहुत बदहाली है, कोई ऐसा व्यवस्था जो ठोस कदम नहीं उठाया गया है, इसमें भी सुधार की जरूरत है।
जी जी
पूरे क्षेत्र में जनता परेशान रहती है और कोरोना जैसे संक्रमण के दौर में अच्छा काम किया है, लेकिन इससे और बेहतर बनाने की आवश्यकता है।
जी देखिए, जो रोजगार मुहैया कराने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी होता है शिक्षा के स्तर को अच्छा करना। वहां के विद्यार्थी लोग कई बार मांग कर चुके हैं वहां पे यूनिवर्सिटी की। वहां से दूर दूर जाकर विद्यार्थी बाहर पढ़ते हैं। आपने अभी सुना होगा कोटा, दिल्ली, बैंगलोर, कहां कहां बच्चे पढ़ रहे हैं। बिहार के बच्चे बाहर जाके पढ़ते हैं। क्या हमें बिहार में उन लोगों को शिक्षा मुहैया कराने की जरूरत नहीं है? क्या हम उन्हें शिक्षा नहीं दे सकते? हमारे राज्य में, हमारे बिहार राज्य में अगर मैं बात करूं तो गिने चुने यूनिवर्सिटी हैं और पढ़ाई की हालत भी बदहालत है। शिक्षा शिक्षा की बात हो गई, अब जरा मुझे स्वास्थ्य के मामले में भी थोड़ा प्रकाश डालें। कैसी हालत है वहां के हॉस्पिटल की, आ, कैसा कैसा रहता है वहां पर, वहां के वहां के अनुमंडल में, वहां के पंचायत में क्या प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की हालत कैसी है, कुछ बताएं उसके बारे में।
प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र की हालत तो मिला जुला कर तो ठीक भी है, जितने भी उप स्वास्थ्य केंद्र हैं जर्जर अवस्था में, वहाँ कोई नर्स और डॉक्टर नहीं जाते हैं, वहाँ जस का तस पड़ा है, लोगों को सेवा नहीं मिल पाता है।
जी जी जी
प्राथमिक वहाँ से लाकर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र लाया जाता है। यहाँ जो गर्भवती महिलाएं हैं उन्हें प्रसव कराया जाता है और प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर उपचार करके सदर अस्पताल भेज दिया जाता है।
जी जी जी। तो उसके लिए उसके लिए नेताजी और विधायक जी ने कुछ आश्वासन नहीं दिया है कि जो उसकी हालत को कुछ सुधारा जाए?
यह सर कई बातें और जो हो, होती रहती है, लेकिन कुछ धरातल पर देखने को नहीं मिलता है। कई सड़कों का शिलान्यास लगातार हो रहा है, लेकिन कितना लोगों को रोजगार मिल पाएगा, कितना लोगों को इसमें काम मिल पाएगा, यह समय के गर्भ में है।
जी हम्म
लेकिन लगातार ये सड़क सड़क का निर्माण और सड़क के शिलान्यास का दौर जारी है।
जी। अच्छा, वो पेट्रो पेट्रोकेमिकल फैक्ट्री के बारे में आ, कुछ हुआ या फिर अभी भी वह जस का तस पड़ा हुआ है? गिरिराज सिंह ने उसका उद्घाटन वगैरह कुछ आश्वासन दिया था उसके बारे में, कुछ कहा था उसके बारे में क्या?
जी, माननीय गिरिराज सिंह सांसद हैं और मंत्री भी हैं, उन्होंने पेट्रोकेमिकल स्थापना के लिए लगातार प्रयासरत हैं।
जी
जैसे मेरी जानकारी मिली है कि पेट्रोकेमिकल्स मंत्रालय के निर्देशक यहाँ आएंगे लॉकडाउन के बाद, और इस पर विस्तार से और वो जानकारी लेंगे और वो स्थापना के लिए कुछ ना कुछ करेंगे।
हम्म हम्म जी जी। आ, आप सुन सकते हैं कि जो समस्याएं बहुत है, केंद्र सरकार भी अपनी तरफ से पूरी कोशिश में लगी हुई है, राज्य सरकार भी कोशिश करने में लगी हुई है, लेकिन राज्य सरकार कहीं ना कहीं विफल नजर आ रही है। धन्यवाद आपका चंदन जी, thank you.
जी जी।
अभी आप सुन रहे थे हमारे संवाददाता चंदन को begusarai से। तो चंदन ने अभी बताया कि सड़क की हालत बहुत खराब है और उसके अलावा जितनी बातें बताई उन्हें स्वास्थ्य केंद्र के बारे में बताया और उसके बाद वहां पे लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति के बारे में बताया जो कि बहुत बुरी स्थिति में है। इन सब स्थितियों को देखते हुए हमारे नेताजी, हमारे विधायक, इन लोगों ने काफी कुछ तो नहीं किया अभी तक और लगता भी नहीं है कि इन पांच सालों में इन्होंने कुछ करके दिखाया। लेकिन मैं इन सब बातों में एक बात जरूर हर बार की तरह इस बार भी पूछूंगा, अपनी जनता से पूछूंगा, उनसे एक सवाल पूछूंगा कि हे जनता, आपने जिसको वोट दिया क्या वो आपके पास आए दोबारा, या दर्शन उनके दुर्लभ हैं? आप जरा उनसे पूछें, आप उस प्रतिनिधि से पूछे कि जो आपको प्रतिनिधि बनाकर हमने विधानसभा भेजा था जिससे कि हमारे कष्टों को आप दूर कर सकें, लेकिन आपने उसके बाद वोट लेने के बाद तो दर्शन ही नहीं दिए। इन सब बातों को मैं फिर से आगे और बढ़ाऊंगा। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। नमस्कार।